उज्जन के गायद्रे शक्ति पीट आश्रम और मंधिर में भक्तों और शधालूओं को पिलाया गया ब्रह्म दवा का खाड़ा दालू जो मंदिर परिसर में आये हुए थे पूजा पाट करने के लिए उनको उनके परिवार के सदस्यों को ब्रह्मी दवा का काड़ा पिलाया गया ओशदी युक्त काले काड़े का सेवन करने से कई प्रकार की विमारियों का नाश होता है उज्जन से विरेन शर्मा की प्रकरती की जड़ता सर्दियां दूर होके और चेतना का संचार आजसी सुरू होता है और आज के दिन द्वन्नी का सेवन करना चेतना को जागर्ट करता है मस्तिस को पीबर करता है मेमोरी को बढ़ाता है और आने वाले समय के लिए तयार करता है ब्यक्ति को ताकि वो अपने को तियार करती है पुराने पत्तों को छोड़के नए पल्लव आते हैं नए फूल आते हैं पूरी प्रकृती जागरित होने लगती है और इस समय ब्रह्मी का सेवन मनुस्थ के लिए अतीव उप्योगी रहता है ताकि वो भी अपने आपको नया पन कर सके कुछ दुनि कि भावना से यह कारिकम चल रहा है हमारा बच्चे की हमारी आने वाली जो पीडी है कि शुषदी की जो नहीं पीडी है वो बुद्धिवान हो वो तैलेंटेड हो इसलिए यह आयुज़न रखा जा रहा और यह से बुद्धी शार्क होती है लगातार बच्ची बच्चे न ग्यानिक विधी जिसके मात्यम से यह टूल्स के रूप में यह काम करेंगे ताकि बच्चे की बुद्धी और शार्क होती चली जाए हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब तरे और पास में लगे डेल आइकोन को दबाना बिल्कुल भी ना भूले